पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से जनता को फ्री में मिलने वाली सुविधाऊं का विरोध किया जा रहा है। कि अगर सरकारें जनता को फ्री में सुविधाएं देगी तो सरकारें कंगाल हो जाएंगी। देश के लिए बहुत आफ़त पैदा हो जाएगी इन सारी फ्री की सुविधाओं को बंद किया जाए इससे एक मन में शक पैदा होता है कि क्या केंद्र सरकार की आर्थिक हालत बहुत जादा कहीं खराब तो नहीं हो गई है इतना जबर्दस तरीके से विरूद क्यों किया जा रहा है पिछले सत्तर पिछत्तर साल से सरकारी स्कुलों के अंदर फ्री में शिक्षा मिलती आई है पिछले सत्तर पिछत्तर साल से सरकारी अस्पतालों में करीबों को फ्री दवाईया मिलती है प्री राशन हर महीने भेजा जाता है अचानक ऐसा क्या उगया कि इन सारी चीजों को बंद करने कि इन सारी चीजों को वापस लेने की इन सारी चीजों कि खिलाफ इतना झबरदस्त विरोध क्यूं पैदा उगया केंद्र सरकार की आर्थिक हालत ठीक तो है अभी थोड़ दिन पहले ये अगनीवीर स्कीम लेके आये अगनीवीर योजना अगनीवीर योजना जब लेके आये तो कहा गया कि अगनीवीर योजना लाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि सैनिको का जो पेंशन का खर्चा है सैनिको क से आज तक पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई केंद्र सरकार ये कह रही है कि हमारे से सैनिकों की पेंशन का बिल बरदाश्ट नहीं करकिया जा रहा हूँ आज तक कभी किसी सरकार ने ये निका कि देश की सुरक्षा के लिए पैसे की कमी पड़ गई है आज तक किसी सरकार ने ये निका कि सैनिकों की पेंशन का पैसा हम नहीं दे पा रहे हैं सेनिकों को पेंशन दे के हम एहसान नहीं करते हैं सेनिक हमारे उपर एहसान करते हैं जब वो बॉर्डर के उपर अपनी जानदाओं पर लगाते हैं ऐसा क्या हो गया केंद्र सरकार को कि केंद्र सरकार के उपर केंद्र सरकार अब सेनिकों के पेंशन की बिल भी पेंशन सेनिकों का पेंशन भी देने की हालत में नहीं बचिया और उन्होंने उस पेंशन के बिल को खतम करने के लिए अगनी विर्योजना लेके आया है अभी कु आठमा वेतन आयोग अभी बनने वाला था आठमा वेतन आयोग केंद्र सरकार ने कहा है कि अब हम आठमा वेतन आयोग नहीं बनाएंगे ही आटो इन नाज्वीन हर 10-10 साल में बनता है एलिजे कि हमारे पास पैसा नहीं है पैसे की कमी के केंद्र सरकार के पास अपने केंद्र के करम्चारियों का वेतन्स बढ़ाने के लिए भी पैसा नहीं बचा मैं कहां गया केंदर सरकार का सहरा पैसा ऐसा केंदर सरकार की इतनी बुरी क्या हालत हो गई है कि केंदर सरकार के बस अपने अपने करमचारियों को जो हर बार बढ़ाया जाता था वेतनायोग बिठाया जाता था वो भी नहीं बिठा रहे हैं मन रेगा देश के गरीब से गरीब आद में जिसके घर में कुछ भी नहीं होता उस व्यक्ति को सरकार साल में सौ दिन की ध्याड़ी का पैसा देती है सौ दिन का काम देती है और फिर सौ दिन का पैसा देती है ध्याड़ी के इसाब से केंद्र सरकार के रही है हमारे पास वो प पैसे में 25% की कटोती कर दी गई है, देश के सबसे गरीब, सबसे मज़दूर आदमी, किसान मज़दूर, रिमोट इलाकों में जो देश में रहते हैं, गाउं में रहते हैं, वो लोग ध्याडी के हिसाब से साल में 100 दिन की ध्याडी करते थे, और सरकार उनको गड़े खोतने काम करते थे कहीं कुछ सड़क बनाने का काम करते थे उनको सरकार सौ दिन की ध्याड़िया करती थी उसमें भी कटोती कर दे गई हैं एक केंद्र सरकार कि जितना टैक्स हिकटता करती है देश भर से उसमें से एक एक राज्यों को देती है, अभी तक ये था कि 42 प्रतीशत उस टैक्स का हिस्सा राज्यों को देना होता था, पिछले कुछ वर्षों में ये भी घटा के 39-30% कर दिया गया है, राज्यों को जो पैसा केंदर सरकार देती है, उसकी भी कमी कर दी गई है, कह रहे हैं, पैसा नहीं है, आखिर गया कहां केंदर सरकार का सारा पैसा, 2014 में जितना टैक्स कठा करता था, करती थी केंदर सरकार, उससे तो दुगना तिगना टैक्स कठा और आज की डेट में, यह सारा पैसा जा कहा रहा है आज़ादी के बाद से आज तक 75 साल मना रहे हैं माज़ादी के पहली बार एक गडरीब आदमी की गेहूं और चावल के उपर टैक्स लगाया गया, खाने पिने की चीजों पर टैक्स लगाया गया, कभी नहीं लगाया, किसी सरकार नहीं लगाया, सबसे क्रूर चीज है ये एक, एक बिलकुल गरीब आद में एक भिखारी, जिसके असकुछ नहीं होता, वो भी मार्केट से जब गेहूं और चावल अब करीद के लाएगा, उसको उस पर टैक्स देना पड़ेगा, किसी सरकार नहीं इतना खूर कदम नहीं उठाया था, गेहूं पर टैक्स लगा दिया, चावल पर टैक्स लगा दिया, गुड के उपर टैक्स लगा दिया, शहद पर टैक्स लगा दिया, छाच पर टैक्स लगा दही पे टैक्स लगा दिया पनीर पे टैक्स लगा दिया क्या जरूरत पड़ गई क्या ऐसी क्या हालत हो गई केंद्र सरकार की की गरीब से गरीब आदमें की खाने के उपर टैक्स लगाने की नौबत आ गई जो आज तक 75 साल में कभी नहीं हुआ था कि और केंद्र सरकार कार ने पेटल और दीजल के ऊपर इतना टैक्स लगा रखा है हर रोज बताते हैं ह Cou STEM क्रोडर रूप deben it की पेटूल और कि से टेक्स पर आम्दनी होती है सालमे लगबक साड़े तीन लाख करोड रुपए की हामदनी होती है के इंदर सरकार की पेट्रोल डीजल पे जो टैक्स लगा रखा है कहां यह सारा बैसा और अब कह रहे हैं कि सारी जितनी सुविधाएं के जनता को फ्री में मिलती हैं वो बंद होनी चाहिए हैं सारे सरकारी स्कूल या तो बंद किये जाएं और या सारे सरकारी स्कूलों में बच्चों से फीस ली जाए ऐसा कह रहे हैं ये लोग आप सोच के देखो अगर सरकारी स्कूलों में फीस लगने लग गई देश के कोने कोने के अंदर सरकारी स्कूल वैसे ही सरकारी स्कूलों के अंदर पढ़ा ही खराब है और अगर सरकारी स्कूलों में फीस लगने लग गई तो बच्चे को तो कोई नहीं पढ़ा पाएगा आधे से जादा बच्चे इस देश के अनपढ़ रह जाएंगे देश आगे कैसे बढ़ेगा कह रहे हैं कि सारे सरकारी स्कूलों के अंदर पैसे लगने चाहिएं सरकारी स्कूलों में जो फ्री का इलाज होता है वो बंद होना चाहिए सरकारी स्कूलों से मेरे को याद आया कि कई राज्य सरकारों ने अब सरकारी स्कूलों में फीस लगा भी दिया मैंने मीडिया में खबरे पढ़ी हैं कि एक राज्य के अंदर 120 रुपे महीना फीस लगा दिये एक राज्य के अंदर 500 रुपे महीना फीस लगा दिये कहां से लाएगा एक गरीब आदमी 500-500 रुपे महीना अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए अब ये सारे देश के अंदर सरकारी अस्पतालों के अंदर कह रहे हैं कि सरकारी अस्पतालों में बिना पैसे दिया इलाज नहीं होगा गरीब आदमी के पास इलाज कराने के पैसे नहीं है वो कहां से लाएगा पैसे इलाज कराने के लिए और जिसके पास पैसे नहीं होगा म कि इतनी केंदर सरकार हैं किसी को ऐसा घाटा नहीं हुआ कि फ्री का राशन बंद कर दिया गा कब से मिल रहा है रिफ्री का राशन कब से राशन की दोगाने कब से हैं अब यह फ्री का राशन भी बंद करना चाहते हैं प्रश्णुर्था यह सारा पैसा केंद्र सरकार का गया का दो हजार चौदा में लगबग केंद्र सरकार का बीस लाख करोड का बजट होता था आज केंद्र सरकार का लगबग चालिस लाख करोड का बजट है तो यह सारा पैसा जाका रहा है इन्होंने अपने दोस्तों के इन्होंने बहुत सुपर रिच लोगों के जो अरब पती लोग हैं ऐसे ऐसे लोगों के इन्होंने दस लाख करोड रुपए के करजे माफ कर दी है सरकारी पैसे से इनोंने इन में जितने के करजे माफ के कई इनके दोस्त हैं सरकारी पैसे से इन लोगोंने सुपर रिच लोगों के अरब पती लोगों के दस लाख करोड रुपए के करजे माफ कर दिये किसी के साथ हजार करोड रुपए माफ कर दिये किसी के दस हजार करोड रुपे माफ कर दिया है क्यों है अगर यह करजे माफ नहीं किये जाते इतने करोड़ों करोड़ों हजारों लाखों करोड़ रुपए के अगर करजे माफ नहीं किये जाते हैं तो इनको खाने पीने की चीज़ें के उपर टैक्स लगाने के जुरूरत नहीं पड़ती है अगर आज इनके पास सेना के जवानों की पैंशन देने के लिए पैसे की कमी नहीं पड़ती है अगर इनको ये लाखों करोड़ रुपए के कर्जे नहीं दिया जाते तो इस तरह के देश की हालत नहीं होती .